हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। Vikas Bansal Academy के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। आज की इस वीडियो में current affairs के साथ साथ बहुत से Static GK के क्वेश्चंस भी हम लोग करेंगे और इस वीडियो के अंत में आप सभी स्टूडेंट्स के लिए कुछ क्वेश्चंस रहेंगे और उनके जवाब आपने वेरी केयरफुली कमेंट बॉक्स में देने हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। बच्चों, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी किया जा चुका है और इस इंडेक्स को जारी करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स और ये पेरिस, पेरिस बेस एक एजेंसी है और पेरिस कैपिटल है फ्रांस की। अब बच्चों, इस इंडेक्स में इंडिया का रैंक है 2020 में 142, ठीक है ना। 2019 में इंडिया का रैंक था 140 और लेकिन अब भारत दो पायदान फिसल गया है और इसका कारण जो उन्होंने बताया है, कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर में, अ, धारा 370 हटाई गई, उस दौरान जो हालात बने उसको इसका जिम्मेदार ठहराया गया है, ठीक है ना। अब बात करते हैं इस रिपोर्ट को टॉप किसने किया है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स को टॉप करने वाला देश है नॉर्वे, ठीक है ना। नॉर्वे देश ने इसको टॉप किया है और 180 देशों का सर्वे किया गया और लास्ट रैंक, रैंक पे रखा गया नॉर्थ कोरिया को, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ के जो तानाशाह है किम जोंग उन, उनका बहुत वहाँ पे दबदबा है, जिसके कारण कोई भी खबर वहाँ से बाहर नहीं आ पाती और लास्ट रैंक जो है नॉर्थ कोरिया को मिला है। चाइना का रैंक भी काफ़ी, अ, नीचे है, 177 रैंक है चाइना का, ठीक है ना। और वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स को जारी करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स और इसका हेडक्वार्टर आपने बताना है पेरिस, जो कि कैपिटल है फ्रांस की। अब एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम जो डे कब मनाया जाता है? आपने बताना है 3 मई को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे मनाया जाता है। अब देखिए बच्चे, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़रूरी क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है, 3 मई, और वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 में इंडिया का रैंक तो आपने बताना है 142। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक ऑर्गेनाइजेशन है भारत का, बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन, क्या काम करता है कि भारत की जितनी भी सीमावर्ती एरिया है, बॉर्डर्स एरिया है, उनमें रोड्स और ब्रिज बनाने का काम करता है। और इसको बनाया था जवाहरलाल नेहरू ने, 7 मई 1960 को इसको बनाया था। इसने एक ब्रिज बनाया, 430 फीट लॉन्ग एक ब्रिज है और इस ब्रिज का नाम है दापोरिजो ब्रिज, ठीक है ना। दापोरिजो जो ब्रिज है और ये बनाया गया है सुबनसिरी रिवर के ऊपर, ठीक है ना। और सुबनसिरी रिवर का मतलब है गोल्डन रिवर, ये तिब्बत से निकलती है बच्चों, और तिब्बत से निकलकर मीरी, एक हिल्स का नाम है मीरी, और उस हिल से होती हुई ये अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। और इस पर एक ब्रिज बनाया गया है दापोरिजो ब्रिज, और ये ब्रिज बनाया गया है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। अब कुछ क्वेश्चन आप और देखेंगे। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर आपने बताना है न्यू दिल्ली। स्थापना कब हुई? 7 मई 1960 को, और इसके फाउंडर थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो भारत के पहले प्रधानमंत्री थे।
कैपिटल है अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर और यहाँ के सीएम का नाम है पेमा खांडू, क्योंकि हाल ही में इन्होंने इसको इनाग्रेट किया है जिसके कारण काफ़ी चर्चा में है। और गवर्नर है यहाँ के ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा। अब बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश का लिटरली मीनिंग। इसका जो लिटरली मीनिंग है संस्कृत में land of the dawn lit mountain कहा जाता है, ठीक है ना। इसको land of the dawn lit mountain कहा जाता है और इसको ऑर्चिड स्टेट ऑफ इंडिया कहा जाता है, यानी बाग बगीचों का जो स्टेट है भारत का वो अरुणाचल प्रदेश को कहा जाता है। The paradise of the botanist, ठीक है ना, जितने भी बोटेनिस्ट है उनके लिए ये स्वर्ग है जो अरुणाचल प्रदेश है। अब बच्चों सबसे पहले भारत में जो सूर्य दिखाई देता है, सन दिखाई देता है, वो दिखाई देता है अरुणाचल प्रदेश में, इसलिए इसको लैंड ऑफ सनराइज कहा जाता है। और वर्ल्ड में सबसे पहले सूरज दिखाई पड़ता है जापान के अंदर, ठीक है ना। तो उगते सूरज का देश पूछे आपने जापान बताना है, अगर उगते सूरज का स्टेट पूछे आपने अरुणाचल प्रदेश बताना है। और सबसे बड़ी बात, पॉपुलेशन के हिसाब से जो लोएस्ट पॉपुलेशन जो डेंसिटी है वो अरुणाचल प्रदेश में है। डेंसिटी का मतलब पर स्क्वायर किलोमीटर के अंदर, यानी एक स्क्वायर किलोमीटर में कितनी जनसंख्या रहती है, कितने लोग रहते हैं, इसको डेंसिटी बोला जाता है। और सबसे जो कम डेंसिटी है वो आपने बताना है अरुणाचल प्रदेश। नामदफा नेशनल पार्क और मौलिंग जो नेशनल पार्क है ये बच्चों बड़े इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये भी अरुणाचल प्रदेश में है। उसके अलावा कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है जैसे मेहाओ, पाकुई, सीसा, केन, दिबांग, ईटानगर, कमलांग, टेल, ठीक है ना। और ये सारी की सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये अपने अरुणाचल प्रदेश में बतानी है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। When celebrate world earth day? आज 22 अप्रैल है बच्चों, ठीक है ना। और 22 अप्रैल को मनाया जाता है वर्ल्ड अर्थ डे, ताकि दे पूरे जो वर्ल्ड है, संसार है, इसमें लोगों को इन्वायरमेंट एजुकेशन या अर्थ के बारे में एजुकेशन दिया जा सके, ताकि अपनी जो धरती माँ है इसको बचाया जा सके प्रदूषित होने से। और ये वर्ल्ड अर्थ डे मनाया जाता है 22 अप्रैल। चार ऑप्शन है। 21 अप्रैल को मनाया जाता है नेशनल सिविल सर्विस डे, 22 अप्रैल को वर्ल्ड अर्थ डे मनाया जाता है, 23 अप्रैल को world book and copyright day मनाया जाता है और 24 अप्रैल को मनाया जाता है नेशनल पंचायती राज डे। और वर्ल्ड अर्थ डे 2020 का थीम पूछे ना, आपने बताना है क्लाइमेट एक्शन, ठीक है ना। इसका जो थीम है वो आपने बताना है क्लाइमेट एक्शन। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि which state government has launch e Sanjeevani OPD, ठीक है ना। लोगों को घर बैठे ऑनलाइन ओपीडी की जाएगी, ऑनलाइन मेडिकल चेकिंग की जाएगी और इसके लिए एक पोर्टल लॉन्च किया है, नाम है इसका ई संजीवनी ओपीडी। और इसको लॉन्च करने वाला जो स्टेट है आपने बताना है हिमाचल प्रदेश। बच्चों बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ई संजीवनी ओपीडी कोविड नाइन्टीन की वजह से कि सोशल डिस्टेंसिंग एक जगह सारे लोग इकट्ठे ना हो तो लोगों को घर बैठे सुविधा मुहैया करवाई गई है। और जो मेडिकल ट्रीटमेंट है या मेडिकल जो कंसल्टेशन है वो घर बैठे ऑनलाइन दी जाएगी डॉक्टर्स के द्वारा। और इसके लिए जो पोर्टल लॉन्च किया गया है इसका नाम है ई संजीवनी ओपीडी, तो आपने बताना है हिमाचल प्रदेश। इसके अलावा राजस्थान के द्वारा भी एक मोबाइल ऐप लॉन्च की गई है जिसके द्वारा कोई भी बीमार व्यक्ति ऑनलाइन डॉक्टर से सलाह ले सकता है और मशवरा ले सकता है, और उस ऐप का नाम है आयु एंड सेहत साथी, ठीक है ना। आयु एंड सेहत साथी पूछे ना ऐप किसने लॉन्च करी है, ये राजस्थान ने लॉन्च करी है। अब आपको एक क्वेश्चन और पूछ सकता है, हिमाचल प्रदेश की दो कैपिटल, एक आपने शिमला बताना है, एक आपने धर्मशाला बताना है। और हिमाचल प्रदेश के सीएम का जो नाम है जयराम ठाकुर है, और बंडारू दत्तात्रेय यहाँ के गवर्नर का नाम है, ये आपने अच्छे से बताना है। क्वेश्चन नंबर पाँच पे आते हैं बच्चों, कहते हैं भारत सरकार ने अभी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो रामनाथ कोविंद है उनके लिए सेक्रेटरी जो है अपॉइंट किया है, किसको किया गया है तो आपने बताना है कपिल देव त्रिपाठी। रामनाथ कोविंद भारत के माननीय राष्ट्रपति हैं और इनके लिए जो सेक्रेटरी या सचिव जो अपॉइंट किया गया है उनका नाम है कपिल देव त्रिपाठी, ठीक है। और इसको जो अपॉइंट किया जाता है appointment committee of the cabinet, ठीक है, appointment committee of the cabinet के द्वारा ये सेक्रेटरी जो है इसको अपॉइंट किया जाता है, नाम है कपिल देव त्रिपाठी। अब आप सभी स्टूडेंट ने क्वेश्चन का जवाब कमेंट बॉक्स में देना है, appointments committee of the cabinet को हेड कौन करता है, यानी इसके हेड कौन होते हैं, इसका जवाब आप सभी स्टूडेंट ने कमेंट बॉक्स में देना है। अब बात करते हैं रामनाथ कोविंद का जन्म कानपुर के पास एक छोटा सा टाउन है, नाम है पारुख, ठीक है ना, पारुख में इनका जन्म हुआ और वो उनका बर्थ प्लेस है जो कि कानपुर के बिल्कुल पास में है। और कानपुर को कहा जाता है लेदर सिटी या लेदर कैपिटल ऑफ इंडिया या लेदर कैपिटल ऑफ वर्ल्ड भी इसको कहा जाता है। और कानपुर जो है यहाँ पर ग्रीन पार्क स्टेडियम है। क्वेश्चन आ सकता है ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ पे है, आपने बच्चों बताना है कानपुर के अंदर। और कानपुर गंगा नदी के किनारे बसा हुआ भारतीय शहर है। क्वेश्चन आ सकता है किस नदी के किनारे बसा हुआ भारतीय शहर है, आपने बताना है गंगा नदी के किनारे बसा हुआ भारतीय शहर है कानपुर, यूपी के अंदर है। और यूपी की कैपिटल लखनऊ है और सीएम का नाम है श्री योगी आदित्यनाथ। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आ, न्यू डेवलपमेंट बैंक, ठीक है बच्चों, पहली बात ब्रिक्स एक ग्रुप है, Brazil, Russia, India, China, South Africa, पाँच देशों का ग्रुप है, नाम है ब्रिक्स। ब्रिक्स ने 2014 में एक मीटिंग करी और एक बैंक का निर्माण किया और बैंक का नाम था न्यू डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, जिसने जुलाई 2015 में अपना काम शुरू किया था। अब इसकी फिफ्थ एनुअल मीटिंग हुई है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की और इस मीटिंग को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कंडक्ट किया गया है। और भारत की तरफ से इस मीटिंग में भाग लिया है श्रीमती निर्मला सीतारमन, जो भारत के माननीय फाइनेंस मिनिस्टर है, ठीक है ना। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक का जो मीटिंग हुआ है ये थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंस हुआ है। Who is the president of New Development Bank, तो बच्चे बता दूँ मैं, के वी कामत इसके प्रेसिडेंट का नाम है न्यू डेवलपमेंट बैंक के।
और इसकी फिफ्थ एनुअल मीटिंग हुई है। और इसका हेडक्वार्टर पूछेगा आपको, आपने हेडक्वार्टर बताना है शंघाई, जो कि चाइना में है, ठीक है ना। न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर शंघाई में है, जो कि चाइना में है। और ब्रिक्स ग्रुप ने इसको बनाया था एनडीबी को। ब्रिक्स में पाँच देश है, Brazil, Russia, India, China, South Africa, ये पाँच देश का ग्रुप जो है ब्रिक्स कहलाता है, ये आपने अच्छे से बताना है। क्वेश्चन नंबर सात पे आते आते बच्चों, Which city municipal corporation develop Sanyam mobile app. अब इस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया, नाम है संयम, और इस ऐप का प्रयोग किया जाएगा कि जो जिन लोगों को होम क्वारंटीन किया गया है, कहीं वो बाहर तो नहीं घूम रहे, क्या वो जो जितने भी निर्देश दिए गए हैं हेल्थ डिपार्टमेंट के द्वारा उनका पालन कर रहे हैं या नहीं कर रहे, इन चीज़ों को ऑब्जर्व करने के लिए मोबाइल ऐप लॉन्च करी है, नाम है संयम। और संयम मोबाइल ऐप लॉन्च करने वाला म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का नाम है पुणे, ठीक है ना। पुणे जो है महाराष्ट्र में है और यहाँ पर जिन लोगों को होम क्वारंटीन किया गया है, क्या वो लोग घर में रह रहे हैं या छत पे घूम रहे हैं या कहीं घूम रहे हैं, इस चीज़ को ट्रैक करने के लिए इस मोबाइल का मोबाइल ऐप का निर्माण किया गया है, नाम है संयम। आपने बताना है पुणे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पे, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एन कामाकोड़ी, नाम है एन कामाकोड़ी, और इनको एमडी एंड सीईओ बनाया गया किस बैंक का, ठीक है। तो बच्चों इनको एमडी एंड सीईओ बनाया गया सिटी यूनियन बैंक का। एन कामाकोड़ी मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, एन कामाकोड़ी, और इनको एमडी एंड सीईओ बनाया गया है सिटी यूनियन बैंक का। और देखो बच्चों चार ऑप्शन है, साउथ इंडियन बैंक, ये थ्रीसुर केरला में बना हुआ बैंक है, ठीक है ना। और सिटी यूनियन जो बैंक है इसका हेडक्वार्टर कुंभाकोनम में है, और कुंभाकोनम तमिलनाडु में है बच्चों, ठीक है ना। जो कुंभाकोनम है ये तमिलनाडु में है, और यहाँ पर एक फेस्टिवल मनाया जाता है कुंभाकोनम में, ठीक है, जहां पर अपन ने सुना होगा महामहम फेस्टिवल, ठीक है। महामहम फेस्टिवल कुंभाकोनम में मनाया जाता है, और इस फेस्टिवल को कुंभ का मेला कहा जाता है साउथ इंडिया का। मैंने एक लाइन लिख भी दी है इसके अंदर, आपने उसको ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चन आया आपको, साउथ जो इंडिया है उसका कुंभ का मेला, यानी कुंभ होता है घड़ा, ठीक है, और ये कुंभ का मेला विश्व का, भारत का नहीं, विश्व का सबसे बड़ा धार्मिक मेला है, और ये भारत में चार जगह लगता है कुंभ का मेला, ठीक है, जिसमें हरिद्वार, इलाहाबाद, नासिक और उज्जैन, ये चार जगह जिसके लिए चुनी गई है। इन चार जगहों का धार्मिक महत्व है, जिसके कारण यहाँ पर कुंभ का मेला लगता है। उसी प्रकार साउथ इंडिया में महामहम जो फेस्टिवल लगता है कुंभाकोनम में, और यहाँ पर एक आ, कह सकते हैं पौंड, एक तालाब है जिसमें लोग स्नान करते हैं और इस पवित्रता के कारण अपने आ, जो है धार्मिक महत्व को समझते हैं। तो क्वेश्चन है आपको एन कामाकोड़ी, आपने बताना है सिटी यूनियन बैंक, इसका हेडक्वार्टर पूछे आपने बताना है कुंभाकोनम जो कि तमिलनाडु में है। इस बैंक की स्थापना 31 अक्टूबर 1904 को हुई, ठीक है ना।
इस बैंक की स्थापना 31 अक्टूबर 1904 को हुई। अब पूछेगा आपको कि महामहम फेस्टिवल को क्या कहा जाता है? कुंभ ऑफ साउथ इंडिया, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूं, ठीक है ना। और इसके अलावा कुछ और फेस्टिवल मनाया जाता है तमिलनाडु में। पोंगल हार्वेस्ट फेस्टिवल है, बड़ा इंपॉर्टेंट है पोंगल, है ना। उसके बाद में नट्यांजलि, ठीक है ना, नट्यांजलि नटराज का जो मंदिर है उसके कारण नट्यांजलि फेस्टिवल, डांस फेस्टिवल मनाया जाता है। थाईपुसम और उसके अलावा कार्तिगाई जो दीपम, जिसको फेस्टिवल ऑफ लाइट्स भी कहा जाता है, और ये सारे के सारे फेस्टिवल तमिलनाडु में सेलिब्रेट किए जाते हैं। बच्चों तमिलनाडु की कैपिटल है चेन्नई, ठीक है ना, और चेन्नई को कहा जाता है हेल्थ कैपिटल ऑफ इंडिया, ठीक है ना बच्चों, हेल्थ कैपिटल ऑफ इंडिया कहा जाता है चेन्नई को। और इसको डेट्रॉइट ऑफ एशिया भी कहा जाता है, इसको डेट्रॉइट ऑफ एशिया कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये ऑटोमोबाइल हब है, ठीक है। इंडिया का जो ऑटोमोबाइल या स्पेयर पार्ट्स का जो काम है, सबसे बड़ा जो काम है चेन्नई का है। और जैसे डेट्रॉइट एक शहर है, अ, अमेरिका में और वो ऑटोमोबाइल का बहुत बड़ा हब है, उसी प्रकार चेन्नई को कंपेयर किया जाता है एशिया के डेट्रॉइट से। तो आपने बताना है कि चेन्नई को कहा जाता है डेट्रॉइट ऑफ एशिया और कैपिटल है तमिलनाडु की, ठीक है। एडापाड़ी के पलानी स्वामी जो है ये सीएम बताओगे तमिलनाडु के, इसका आंसर आपने देना है। जो क्वेश्चन था कि एन कामाकोटी किस बैंक के एमडी एंड सीईओ बने हैं, आपने बताना है सिटी यूनियन बैंक, और इसका हेडक्वार्टर आपने बताना है कुंभाकोनम जो कि तमिलनाडु के अंदर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एनबीआरआई ने एक हैंड सैनिटाइजर बनाया है, ठीक है, और उसका नाम है क्लीन हैंड जेल, ठीक है। उस सैनिटाइजर का जो नाम है क्लीन हैंड जेल, और ये अल्कोहल बेस्ड हर्बल सैनिटाइजर है और इसको बनाया एनबीआरआई ने, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूं। अब क्वेश्चन क्या पूछता है, क्लीन हैंड जेल जिसने बनाया है एनबीआरआई या नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये कहाँ पे है? तो आपने बताना है लखनऊ के अंदर है। ऐसे क्वेश्चन आजकल एग्जाम में काफ़ी पूछे जा रहे हैं कि एनबीआरआई का हेडक्वार्टर आपने बताना है लखनऊ, ये किस के अंडर वर्क करता है? तो आपने बताना है बच्चों सीएसआईआर के under, council of scientific and industrial research के अंडर वर्क करता है। और सीएसआईआर जो है इसको बनाया था 26 सितंबर 1942 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, ठीक है। और उसके फाउंडर जो प्रेसिडेंट थे, अगर फाउंडर इसके डायरेक्टर का नाम देखें आप, शांति स्वरूप भटनागर थे। और जैसे डेथ हुई ना इनकी, तो इनके नाम पे एक अवार्ड शुरू कर दिया गया, शांति स्वरूप भटनागर प्राइज, ठीक है। और ये दिया जाता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए, और ये अवार्ड शुरू किया गया 1958 से, ठीक है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बहुत ही आउटस्टैंडिंग वर्क करने के लिए एक अवार्ड दिया जाता है। अवार्ड का नाम है शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड। और ये, ये जो अवार्ड है 45 साल से कम कम एज के किसी भी वैज्ञानिक को दिया जाता है और जिस वैज्ञानिक को मिलता है तो उसको इसके साथ पंद्रह हजार रुपये का एक अनुदान मिलता है हर मंथ, ठीक है, हर महीने उसको पंद्रह हजार रुपये मिलते हैं जब तक उसकी एज पैंसठ साल हो जाए, ठीक है ना। तो लगभग जितने यानी चालीस साल की उम्र में किसी को ये मिला है तो उसको पच्चीस साल तक ये पंद्रह हजार रुपये पर मंथ के हिसाब से सी एस I R देगा। और सी एस I R के जो प्रेसिडेंट होते हैं वो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। हमेशा याद रखना, सी एस I R के प्रेसिडेंट आपने बताना है भारत के प्रधानमंत्री। और शांति स्वरूप भटनागर प्राइज आपने बताना है ये दिया जाता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी में और सी एस I R देता है। चलिए बढ़ते हैं अब एक क्वेश्चन और, सी एस I R ने डेवलप किया था first Indian tractor Swaraj in 1967। ये भी क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं काम आ सकता है, ठीक है ना। स्वराज ट्रैक्टर की जो निर्माण हुआ था 1967 में और इसको डेवलप किया था सी एस I R ने। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 10 पे। अभी तीन जो हाई कोर्ट्स है उनके चीफ जस्टिस को रिपॉइंट बदला गया है, न्यू अपॉइंटमेंट हुई है, ठीक है। Name the new appointment appointed chief justice of Bombay high court. बच्चों बॉम्बे हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो बने हैं दीपांकर दत्ता, ठीक है। आपको क्वेश्चन आए बॉम्बे हाई कोर्ट के न्यू चीफ जस्टिस, आपने बताना है दीपांकर दत्ता। उसके अलावा विश्वनाथ सोमादर, ठीक है ना, विश्वनाथ सोमादर को बनाया गया है मेघालय हाई कोर्ट का, और मोहम्मद राफिक को जो बनाया गया है ओडिशा हाई कोर्ट का। तो क्वेश्चन आ सकता है दीपांकर दत्ता आपने बताना है बॉम्बे हाई कोर्ट, विश्वनाथ सोमादर आपने बताना है मेघालय, और मोहम्मद जो रफीक को बनाया गया है ओडिशा हाई कोर्ट का बनाया गया है। अब एक बात बच्चों, और भारत का जो सबसे बड़ा जो कोर्ट है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, और उसकी स्थापना 28 जनवरी 1950 को हुई थी, ठीक है। और अभी इसके जो चीफ जस्टिस है फोर्टी सेवन्थ नंबर के, नाम उनका शरद अरविंद बोबड़े। क्वेश्चन आ सकता है chief justice of supreme court आपने बताना है शरद अरविंद बोबड़े। अब जो कुछ क्वेश्चंस आप स्टूडेंट्स के लिए रहेंगे, ठीक है, और उसके जवाब आप लोगों ने कमेंट बॉक्स बॉक्स में करने हैं। तो देखते हैं कितने क्वेश्चंस आपके सही हो पाते हैं और किसके जवाब पहले आते हैं। क्वेश्चन सुनते जाइए साथ साथ में। हाँ जी, name the CM of Karnataka, आपने कर्नाटका के जो मुख्यमंत्री उनका नाम बताना है। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, where is the headquarter of Asian Development Bank, ADB का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। बग स्निफर एक डिवाइस बनाया गया है टू डिटेक्ट बैक्टीरिया, बड़े फास्टली बैक्टीरिया को आइडेंटिफाई करने के लिए, डिटेक्ट करने के लिए बग स्निफर के नाम से डिवाइस बनाया गया है, और इसको किस ऑर्गेनाइजेशन ने बनाया है ये आपने मेंशन करना है। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, Shuttling to the top the story of PV Sindhu, ठीक है ना, बुक का नाम है shuttling to the top the story of PV Sindhu. इस बुक के ऑथर का नाम आपने बताना है। क्वेश्चन नंबर पाँच पे ये बच्चों, United Nation Chinese language day कब मनाया जाता है? आप सभी को पता होना चाहिए, यूनाइटेड नेशन की ऑफिशियल लैंग्वेज में एक चाइनीज लैंग्वेज है और United Nation Chinese language day कब ऑब्जर्व किया जाता है अप्रैल के महीने में, वो आपने मेंशन करना है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे, टीम मास्क फोर्स, ठीक है ना, ये कैंपेन किसके द्वारा लॉन्च की गई है? टीम मास्क फोर्स जो कैंपेन है ये किसके द्वारा लॉन्च की गई है? क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं, first state in India to join hands with Google to geo tag community kitchens. कल ही आप चर्चे चर्चा करके गए हैं कि वहाँ की कम्युनिटी किचन्स को जो जियो या गूगल मैप पे प्रदर्शित किया जाएगा और इसके लिए उस स्टेट ने टाइप किया गूगल के साथ, आपने स्टेट का नाम बताना है। क्वेश्चन नंबर आठ पे आइए, Suva is the capital of which country? तो आपने सुवा जो है ये किस देश की कैपिटल है ये आपने बताना है। When celebrates national sports day, ठीक है ना, राष्ट्रीय खेल दिवस या नेशनल स्पोर्ट्स डे कब मनाया जाता है ये आपने बताना है। और क्वेश्चन नंबर दस पे आइए, वर्ल्ड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इन क्वेश्चंस के जवाब आपने फास्टली कमेंट बॉक्स में देने हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि सारे के सारे क्वेश्चंस आप सभी को आ, जो है समझ भी आए होंगे और आप, मैं गारंटी से कहता हूँ कि इन क्वेश्चंस में से आपको एग्जाम में एक ना एक आधा क्वेश्चन जरूर पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि सारे के सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो इनको जल्दी से पढ़िएगा और आंसर कीजिएगा। धन्यवाद।